दोस्तों Master Class of Share Marketers की सीरीज चल रही है और आज है इस सीरीज का एपिसोड नमबर 24 24 एपिसोड में आपका स्वागत है दोस्तों आज भी आप इस एपिसोड से कुछ न कुछ ऐसा सीख के जाएंगे जो कि आपको Share Markets से संब्दी जो Knowledge है उसको बढ़ाने में मदद करेगा उससे संब्दी तो रेशियो बताने वाला होता हूँ दोस्तों आज की इस वीडियो बात करेंगे Capital Employee के उपर और Capital Employee से Related Fundamentals और उसके Implication उसका क्या जो है आपको Use है वो में बताने वाला हूँ आईए समस्ते सबसे पहले अगर किसी को बिना कोई भी Finance का कोई भी Background आपका नहीं है तो बताना हूँ Capital क्या होता है Capital लेकिए Sum of Money होता है Sum of Money यानि के पैसे को आप जोड़ते हैं और जोड़ के क्या करते हैं जब आप business के अंदर उसको लेके आते हैं तो वो क्या बन जाता है Capital जिसको आप बोलते हैं हम लोग अपनी भाशा में क्या बोलते हैं उसको उसको बोलते हैं पुन्जी तो वो पैसा दोस्तों वो पैसा जो आप अपने बिजनस में ले करके आते हैं वो हो जाता है capital अब capital employed क्या हुआ देखिए यहां पर थोड़ा सा डिफरेंस है capital और capital employed में जैसे माली जे कि आपने 10 करोल रुपया बिजनस में ले करके आप आए तो वो हो गया आपका capital ठीक है अ अब उसमें से 8 करोल रुपया ही use हो रहा है और 2 करोल रुपया फिलहाल use नहीं हो रहा है कोई भी उससे activity नहीं हो रही है capital तो आप 10 करोल ले करके आए है लेकिन 8 करोल रुपया तो employed क्या हुआ 8 करोल हुआ तो इसलिए इसको बुला जाएगा capital employed do not include investment that has no role in operating business जैसा कि मैंने कहा कि 10 करोल आप लेकर के आए 2 करोल रुपया आपने रखा हुआ है safe रखा हुआ है cash में रखा हुआ है liquid में रखा हुआ है और 8 करोल रुपया से आप business कर रहे है operating business जिसको बुला जाता है तो वही हो गया आपका capital employed अब देखिए a company should generate the high return on capital employed आपने 10 करोल रुपया लेकर क कर रहे हैं यह important हो जाता है तो यह जो चीज है high return मतलब आपके निवेश पर high return आना चाहिए क्योंकि देखिए अगर 8 करोल रुपय है आपके पास या 10 करोल रुपय है आपके पास तो आप कहां उसको safely जमा कर सकते हैं FD में आप safely जमा कर सकते हैं और आप उससे 6-7% आराम स कमा सकते हैं तो आपको उससे ज्यादा ना कमाना होगा तभी तो आप कहेंगे कि आपका return on capital employed ज्यादा है देखिए capital employed का formula एक होता है उसको आप याद कर ले capital employed का formula होता है shareholders funds plus long term date यानि shareholder ने जितना भी पैसा लाया प्लस आप कोई भी loan ले रहे हैं उसको जोड़ देंगे इन दोनों को जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा capital employed fresh जो आप के पास होगा वो आपका यहाँ पर clearly बढ़ जाएगा shareholders का पैसा और साथी साथ long term अब मैं आपको बताता हूँ ROCE जैसा कि मैंने कहा कि capital employed जो आप business में पैसा लगा रहे हैं और जिससे को कि आप यूज कर रहे हैं वो होता है 10 करोण ही 8 करोण तो उस पर return आपका क्या आना चाहिए इसी को बोलते है ROCE तो यह एक important indicator होता है जब भी हम किसी company का fundamental study करते हैं दोस्तों उसका देखिए यह formula होता है operating profit divided by capital employed into 100 अब आपके दमाग में प्रश्ण आ रहा होगा कि operating profit क्या होती है operating profit क्या होती है कि जैसे माल लीजे आपने 100 रुपय का sales किया और उस sales को बनाने के लिए मतलब उस माल को बनाने के लिए मान के चलिए 50 रुपया लगा था तो आपका 50 रुपया operating profit हो गया माल लिजे उसको बनाने में आपको लगा था 60 रुपया तो आपका operating profit ये 40 रुपया हो जाएगा अब operating profit के बाद एक net profit आता है तो उसमें जैसे माल लिजे 40 रुपया बचा operating profit और उसके बाद कुछ खर्चे और कि ये आपने indirect expenses 20 रुपया तो आप घर पर क्या लेके जाएंगे आप घर पर लेके जाएंगे 20 रुपया का net profit जिस पर कि tax वगरा देने के बाद ही आप लेकर के जाते हैं उसको कहने का मतलब है कि operating profit वो चीज है जो कि जिसको कि आप accounting के भासा में दोस्तों gross profit बोलते हैं accounts अगर आप पड़े होंगे या नहीं भी पड़े हुए तो उसको जानिए कि इसको gross profit भी बोलते हैं अब देखिए सबसे important चीज हाई ROCE का मतलब क्या होता है अगर किसी company का देखिए हाई ROCE है इसका मतलब है कि वो company wealth generate करने में सफल रहेगी और अपने shareholders को दोस्तों shareholders को अच्छा फायदा देने में सफल हो सकती है दोस्तों फिलहाल मैं आपको लेकर के आ गया हूँ Canera Bank यानि मैंने banking और financial ही खोला हुआ है Canera Bank और ROCE है 6.63% दोस्तों देश्ट की दिगच FMCG company इसका मैंने यहाँ पर screen खोला हुआ है और ROCE यहाँ पर आ रहा है 22% और वहीं डाबर का ROCE अगर 12 के आसपास है 22 के आसपास है इसका मतलब है कि industry wise ROCE वो differ करेगा आपको industry का भी average देख लेना पड़ेगा तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो में Capital Employed और ROCE पर आपको अच्छी knowledge प्राप्त हुई होगी अगर आप इस वीडियो में बने हुए तो thank you so much for watching this video वीडियो को like करें, share करें और चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए Thank you so much friends